Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी, क्या हाल चाल है? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो दोस्तों इस क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं, basic science and engineering, जो कि एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, 40 मार्क्स का आप लोगों को है। तो इसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे लास्ट टाइम वो किस प्रकार के थे, और आप लोग देखोगे कि अगर आप लोगों के कॉन्सेप्ट अच्छे हैं, अच्छे से किसी क्वेश्चन को समझ रहे हो तो कोई भी क्वेश्चन आप लोगों को डिफिकल्ट नहीं लगेगा। देखो कल 10 बजे मैं आप लोगों को क्या करवाऊंगा, आरआरबी जेई में पूछे गए साइंस के क्वेश्चन, क्योंकि आप लोगों को पता है भैया भर्ती आएगी तो भैया पहले तैयार करो, पैटर्न तो समझो, बहुत जनों को तो पैटर्न नहीं सम, समझ में आता, ठीक है। तो इस Telegram channel science by Neeraj sir से जुड़ जाइए, जहां पर हर क्लास का मैं अपडेट आप लोगों को देता हूं। देखो देखो आप लोगों को पता है जो ALP टेक्नीशियन का जो आप लोगों का पेपर होता है वो दो स्टेज में होता है, सीबीटी वन और सीबीटी टू, है ना। इसको प्री और मेंस आप लोग बोल सकते हो। तो सीबीटी वन में तो आती है आप लोगों की जनरल साइंस, ठीक है, physics, chemistry, biology, environment. CBT two में आपकी आती है basic science and engineering. यहां पर वो नहीं आएगा सबसे बड़ा अंग क्या है, सबसे छोटा अंग क्या है, इंजीनियरिंग वाले क्वेश्चन आते हैं थोड़े से, फिजिक्स में पूरी इंजीनियरिंग घुस के आती है। अभी देखते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और साथ में जो भी आप लोग ट्रेड सेलेक्ट करते हो, जैसे अगर आप लोगों की ट्रेड इलेक्ट्रॉनिक है तो उसके क्वेश्चन आएंगे, फिटर है तो उसके आएंगे, डीजल मैकेनिक है तो उसके आएंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे आप लोगों को सब समझ में आ जाएगा। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग दोस्तों, गुड मॉर्निंग। चलिए स्टार्ट करें आज के, आ जाओ दोस्तों। सबसे पहले मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं 21 जनवरी, है ना, ये कौन सी ट्रेड के हैं, फिजिक्स एंड मैथ्स ट्रेड वालों के बच्चों के में basic science and engineering के क्वेश्चन कैसे आए थे, आइए देखते हैं। चलिए बताइए इसका आंसर। क्वेश्चन में आप लोगों को क्या बोला जा रहा है, 0.5 केजी वजन वाले गेंद की गति को 4 मीटर पर सेकंड से बढ़ाकर 8 मीटर पर सेकंड करने के लिए कितना कार्य आपको करना पड़ेगा, कितना वर्क करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, आप भी आप लोग करिए। देखो आप लोगों को क्या दे रखी है, एक बॉल दे रखी है जिसका द्रव्यमान कितना दिया हुआ है, 0.5 केजी, या मैं बोल सकता हूं आधा किलो की क्या है ये गेंद है, ठीक है। पहले इसकी स्पीड या पहले इसकी जो वेलोसिटी थी, वेग था, वो कितना था, 4 मीटर पर सेकंड। आप लोग बोलोगे कि सर स्पीड और वेलोसिटी सेम ही होती है क्या? जब भी कोई स्ट्रेट लाइन में सीधे सीधे चलता है तो स्पीड और वेलोसिटी दोनों ही क्या होती है, समान होती है ना। तो पहले थी 4 मीटर पर सेकंड। दोस्तों अगर आप लोग इसका वेग या स्पीड 8 मीटर पर सेकंड करना चाहते हैं, है ना, चलो मान लेते हैं कैसे ना कैसे करके आपने कर भी दिया, तो इसके लिए कुछ वर्क भी करना पड़ा होगा, कुछ कार्य भी करना पड़ा होगा। वर्क क्या है, एक प्रकार की एनर्जी तो है, तो कुछ एनर्जी भी देनी पड़ी होगी। वो कितनी एनर्जी आप लोगों ने दी क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है।
तो और कुल मिला के ऐसे देख लो ना कितनी एनर्जी बढ़ी, कितनी ऊर्जा बढ़ी। जो एक्स्ट्रा ऊर्जा आई है इसके पास में वो कहां से आई होगी, वही तो हम लोगों ने इसको दी होगी, वही तो वर्क हम लोगों ने इसको दिया होगा। तो देख लो कितनी बढ़ी। तो जब भी कोई द्रव्यमान या जब भी कोई वस्तु गति करती है उसके पास में कौन सी ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा। और उसको निकालने का सूत्र क्या है, one by two M V square. तो निकाल लो, पहले कितनी थी, पहले थी वन बाई टू एम, मास कितना है, द्रव्यमान कितना है, वन बाई टू। पहले वेग कितना था, चार, चार का स्क्वायर सोलह, तो सोलह बट्टे चार कितना हो जाएगा, चार जूल। पहले थी चार जूल, बाद में कितना था, फॉर्मूला लगा दो एक बट्टे दो एम वी स्क्वायर, तो एक बट्टे दो एम, मास कितना है, द्रव्यमान कितना है, वन बाई टू, वेग कितना है आठ, आठ का स्क्वायर चौसठ, तो ये नीचे क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, तो चौसठ बट्टे चार कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो पहले थी एनर्जी चार जूल, अब सोलह जूल, तो एक्स्ट्रा बारह जूल कहां से आई, क्योंकि बारह जूल आपने इस पे वर्क कर दिया। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, क्लियर है, समझ में आ गई, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। आप लोगों को पता है basic science and engineering में इंजीनियरिंग ड्राइंग के बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो ये इंजीनियरिंग ड्राइंग का ही एक क्वेश्चन है। क्या बोला जा रहा है, where is the title block usually made. जब भी आप लोग किसी की भी ड्राइंग बनाते हैं तो आप लोग ड्राइंग शीट में एक बनता है टाइटल ब्लॉक। दोस्तों वो आप लोग कहां पर बनता है, वो आप लोगों से ये पूछा गया है। जैसे मान लेते हैं ये आप लोगों की ड्राइंग शीट है, तो बिल्कुल आप लोग सेंटर में बनाओगे या टॉप लेफ्ट में बनाओगे या टॉप राइट में बनाओगे, कहां पर बनाया जाता है। तो जब भी किसी भी चीज की आप लोग ड्राइंग बनाते हो तो उसके बारे में आप लोगों को कुछ जानकारी देनी पड़ती है, है ना, कि भैया है ना कि आप लोगों ने कौन सी पेंसिल यूज करी है, आप लोग जो यूज कर रहे हो है ना वो कौन सा एंगल यूज कर रहे हो, बहुत अलग-अलग चीजें होती है। अभी आप लोगों को समझ में आ जाएगी, बस अभी आप लोग ध्यान रखिए। जब भी टाइटल ब्लॉक बनेगा उसके बारे में जो भी जानकारी होगी हम लोग कहां पर लिखेंगे, राइट में और बॉटम में, यानी दाएं निचले कोने पे सारी चीजें लिखी जाती है, ठीक है। तो ड्राइंग शीट पर दाई ओर के निचले कोने पर करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। समझ गए बात को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए, बताइए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, क्वेश्चन ये पूछा गया था 21 जनवरी 2019 को, ठीक है। चलिए तो लंबाई L और त्रिज्या R वाले किसी बेलनाकार तार का प्रतिरोध क्या है, R है, ठीक है। कोई बेलनाकार आप लोग तार बना लीजिए, एक सिलेंड्रिकल आप लोगों ने वायर ले लिया, ठीक है।
आपको इसके बारे में क्या बोला गया है, ध्यान से देखो, आपको बोला गया है इसकी लंबाई L है और त्रिज्या R है। ठीक है यार, मैंने इसकी लंबाई को L मान लिया और इसकी जो रेडियस है, जो इसकी त्रिज्या है, उसको मैंने R मान लिया। बोला जा रहा है इसका प्रतिरोध क्या है, R है। तो किसी भी तार को प्रतिरोध निकालने का सूत्र क्या है, प्रतिरोधकता गुना लंबाई बट्टे एरिया। तो हर पदार्थ की कोई ना कोई प्रतिरोधकता होती है, इसकी भी कोई ना कोई प्रतिरोधकता होगी, उसको मैंने क्या मान लिया, ये रो मान लिया, इस सिंबल को बोलते हैं रो। ठीक है, तो इसका प्रतिरोध आप लोगों को निकालना है। ठीक है, तो रो इंटू इसकी लंबाई कितनी है, एल। इसका ये वाला एरिया कैसे निकालेंगे, तो अगर त्रिज्या आर है तो ये एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर। और बोला जा रहा है ये प्रतिरोध किसके बराबर है, आर के बराबर है। ठीक है, ठीक है। अब बोला जा रहा है उसी पदार्थ का बना आधी लंबाई वाला और दुगनी त्रिज्या वाले तार का प्रतिरोध क्या होगा। बोला जा रहा है उसी पदार्थ का आपने दूसरा तार लिया, जैसे मान लो अगर ये कॉपर का है तो कॉपर का ही आप लोगों ने दूसरा तार लिया, लेकिन उसकी लंबाई क्या है, आधी है और त्रिज्या दुगुनी है। लंबाई तो क्या है, आधी है, त्रिज्या कितनी है, दुगुनी है। जैसे मान लो पहले आर थी तो अब टू आर है, पहले लंबाई एल थी तो एल बाई टू। तो इसका प्रतिरोध क्या होगा, तो इसका प्रतिरोध का सूत्र तो यही होगा, प्रतिरोधकता गुना लंबाई बट्टे एरिया। तो दोस्तों प्रतिरोधकता तो उतनी ही रहेगी क्योंकि पदार्थ वही है, अगर पदार्थ अलग होता तब जाके प्रतिरोधकता बदलती है। ठीक है, तो प्रतिरोधकता वही रहेगी, गुना लंबाई, इसकी लंबाई क्या है, एल बाई टू, ठीक है, बट्टे एरिया। ये एरिया कितना होगा, एरिया का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर, यानी पाई गुना त्रिज्या का वर्ग। यहां पर त्रिज्या क्या है, टू आर है। ठीक है, तो पाई इंटू रेडियस का स्क्वायर, रेडियस कितनी है, टू आर, तो टू आर का स्क्वायर करो तो क्या हो जाएगा, रो इंटू एल, ये दो आप लोगों का नीचे आ गया, इंटू पाई, टू आर का स्क्वायर करोगे क्या आ जाएगा, फोर आर स्क्वायर. समझ में आ गई। अब आप लोग ध्यान से देखो, प्लीज ध्यान से देखो, रो इंटू एल बट्टे पाई आर स्क्वायर क्या है, आर है ना, रो इंटू एल बट्टे पाई आर स्क्वायर क्या है, ये तो आर हो गया, लेकिन ये वाला मान क्या आएगा, नीचे चार इंटू दो आठ भी आ रहा है, तो आर बाय एट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। क्या बात है दोस्तों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्लियर है क्या? चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। बताओ, 21 जनवरी को पूछा गया क्वेश्चन है, किस प्रकार के पेंसिल के लेड में, है ना, कि लेड में सबसे कठोर ग्रेफाइट होता है। देखिए आप लोग जब भी किसी भी इंजीनियरिंग ड्राइंग बनाएंगे किसी भी वस्तु की तो वहां पर आप लोगों को लगता है पेंसिल एक ही प्रकार की होती होगी, नहीं, पेंसिल अलग अलग प्रकार की होती है, three H, H B, nine H, two H. अगर आप लोगों के पास में सब्जेक्ट आपने इंजीनियरिंग करी होगी तो आप लोगों को पता है फर्स्ट ईयर में इंजीनियरिंग ड्राइंग सबके लिए क्या होता है, कॉमन होता है, चाहे आप सिविल से हो, चाहे आप लोग मैकेनिकल से हो, चाहे आप लोग इलेक्ट्रिकल से हो, ठीक है। तो वहां पर आपने अलग अलग पेंसिल का यूज करा होगा। तो आप लोगों को बोला जा रहा है सबसे कठोर ग्रेफाइट किसमें होता है। देखो दोस्तों समझो, यहां पर आप लोग एच देख रहे हो ना, एच का मतलब होता है हार्डनेस यानी कठोरता। तो आप लोग मुझे बताइए कौन सी वाली पेंसिल ज्यादा हार्ड होगी, टू एच वाली, थ्री एच वाली या नाइन एच वाली? दोस्तों नाइन एच वाली, ठीक है। आप लोग ये सीक्वेंस देख सकते हो। देखो ये जो बी होता है ना, बी जितना ज्यादा बी में नंबर होगा ना, बी का मतलब होता है ब्लैकनेस, बी का नंबर होता है ब्लैकनेस, क्लियर है क्या? और ये वाली जो आप लोगों की पेंसिल होती है वो काफी सॉफ्ट होती है, तो जितना ज्यादा बी आप लोगों का बढ़ेगा वो उतनी सॉफ्ट पेंसिल होगी, और जितना ज्यादा एच बढ़ेगा वो उतना हार्ड पेंसिल होगा। तो सिक्स एच से ज्यादा सेवन एच, सेवन से ज्यादा एट एच, एट एच से ज्यादा नाइन एच। क्या नाइन एच से ज्यादा कुछ ऑप्शन दिख रहा है? नहीं, तो करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दोस्तों आप लोगों ने ये भी सुना होगा एक एच बी पेंसिल भी आती है, तो अगर आप लोगों से पूछा जाए एच बी पेंसिल की फुल फॉर्म क्या है, ये क्वेश्चन भी काफी पूछा जाता है, तो आप लोग बोलेंगे हार्ड एंड ब्लैक, ठीक है। जैसे आप लोग ये पेंसिल देख लो, इस पर लिखा हुआ है नाइन एच, तो ये वाली पेंसिल कौन सी है, नाइन एच, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे, बताइए निम्न में से कौन सा संगठन, इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है, चार ऑर्गेनाइजेशन के आप लोगों को नाम दिए गए हैं जो विलुप्त प्राय प्रजातियों की लाल सूची रेड लिस्ट बनाता है। अब आप लोग पहले तो मन में क्वेश्चन आएगा कि सर ये इंडेंजर्ड स्पीसीज क्या होती है। दोस्तों आप लोगों को पता है इस पृथ्वी पे बहुत सारी प्रजातियां ऐसी है जो विलुप्त हो चुकी है, जैसे डायनासोर है जो विलुप्त हो चुका, ऐसे ही दोस्तों कुछ प्रजातियां हैं जो खतरे में है, विलुप्त होने के कगार पे है। तो उनकी जो इंफॉर्मेशन है या उनकी जो लिस्ट है ना, वो कौन सी आप लोगों की, वो लिस्ट कौन सी है, वो है रेड लिस्ट। अभी रेड लिस्ट कौन सी ऑर्गेनाइजेशन बनाता है, ये बनाता है आईयूसीएन। अब इस आईयूसीएन के बारे में और कौन से दो क्वेश्चन पूछे गए थे पिछली बार के ALP में, देखो एक तो आईयूसीएन की फुल फॉर्म याद रखना है आपको, international union for conservation of nature, ये हो जाएगी इसकी फुल फॉर्म। अगर इसका आप लोगों का हेडक्वार्टर पूछे तो स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। चले आगे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए। फेवरेट क्वेश्चन railway का, मतलब शायद ही कोई ऐसी शिफ्ट होगी जिसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं पूछा गया हो। इंजीनियरिंग ड्राइंग की शीट की डायमेंशन पर बताओ, बताओ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन किसी भी मानक इंजीनियरिंग, मानक का मतलब है स्टैंडर्ड इंजीनियरिंग ड्राइंग की शीट की लंबाई और चौड़ाई का अनुमानित अनुपात है। जैसे दोस्तों कोई भी आप लोग शीट लोगे ना जिसमें आप लोग ड्राइंग बना रहे हो, उसकी कोई ना कोई लंबाई भी होगी, कोई ना कोई चौड़ाई भी होगी। जैसे देखो ये आप लोगों की ए फोर शीट की है, तो क्या है इसकी दोस्तों कुछ ना कुछ क्या है, लंबाई भी है, कुछ ना कुछ चौड़ाई भी है। तो आप लोगों से बोला जा रहा है लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होता है। दोस्तों कोई सी भी आप लोग शीट लो, चाहे ए फोर शीट लो, चाहे ए थ्री लो, चाहे ए टू लो, चाहे ए वन लो, चाहे ए नॉट लो। जैसे आपने ए फोर शीट की ली तो इसकी जो डायमेंशन होती है वो कितनी होती है, 297 mm आप लोगों की वो हो जाएगी लंबाई, और चौड़ाई हो जाएगी आप लोगों की 210 mm। ठीक है, समझ में आ गई बात को। तो देखो ये अनुपात क्या हो जाएगा आप लोगों का, अब देखो लंबाई और चौड़ाई का, तो देखो 210 रेशो देखो कितना है ए फोर की 210 इंटू टू नाइनटी सेवन, 297, तो अनुपात देखो आप लोग, तो जब आप लोग भाग लगाओगे ना दो सौ सत्तानवे में 210 का, तो ये आप लोगों का आएगा 1.41 के आसपास। और दोस्तों 1.41 किसके बराबर होता है, रूट टू के बराबर, तो वन बाय रूट टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? ठीक है, किसी का भी ले लो, चाहे आप लोग इसका देख लो, ये भी जो रेशो होगा वो वन रेशो रूट टू है, ये भी वन रेशो रूट टू है, ये भी वन रेशो रूट टू है। क्लियर है? चलिए आगे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ जल्दी से। क्वेश्चन में आप लोगों को क्या बोला जा रहा है, डैश ऊष्मा प्रति इकाई द्रव्यमान है, ठीक है, जो किसी पदार्थ को समान ताप और दाब पर ठोस से तरल बदलने के लिए आवश्यक है। अब क्या बोला जा रहा है समझ में नहीं आया, आइए मैं आप लोगों को समझाता हूं। देखो दोस्तों मान लेते हैं आप लोगों के पास में माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पर क्या है, आइस है, बर्फ है, ठीक है, एक कंटेनर में बर्फ के टुकड़े हैं जिनका तापमान क्या है, माइनस दस डिग्री सेल्सियस है। दोस्तों आपने इसको हीट दी, ऊष्मा दी, तो इससे क्या टेम्परेचर बढ़ेगा क्या? बिल्कुल। तो टेम्परेचर बढ़ के क्या हो गया, माइनस दस से मान लेते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस हो गया, ठीक है। तो जो आइस का तापमान, जो बर्फ का तापमान माइनस दस था, वो अब कितना हो गया, जीरो डिग्री हो गया। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। दोस्तों आपने इसको और हीट दी और आपने ऊष्मा दी, तो आप लोग देखते हो हीट दी आपने, लेकिन इसका टेम्परेचर नहीं बढ़ा। तो आप लोग बोलोगे कि सर वो हीट गायब कहां पर हो गई, उस हीट का इस्तेमाल कहां पर हो गया, जीरो डिग्री सेल्सियस की आइस को जीरो डिग्री सेल्सियस के वाटर में कन्वर्ट करने में हो गया, ठीक है। उस हीट का, उस उष्मा का इस्तेमाल कहां पर हो गया, इसकी अवस्था परिवर्तन में, ठोस से तरल में। तो देखो आपने जो हीट दी वो गायब हो गई ना, क्योंकि टेम्परेचर तो बढ़ा ही नहीं, कहां गायब हो गई, उसका इस्तेमाल हो गया उसके अवस्था परिवर्तन में। दोस्तों इसी हीट को हम लोग बोलते हैं लेटेंट हीट।
हिंदी में क्या बोलते हैं? गुप्त ऊष्मा। तो ध्यान रखेंगे, आइस जीरो डिग्री सेल्सियस आइस को जीरो डिग्री सेल्सियस वाटर में कन्वर्ट करने के लिए जो हीट, जो ऊष्मा देनी पड़ेगी, उसे हम लोग बोलेंगे लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग, गलन की गुप्त ऊष्मा, क्योंकि आप लोग इसको गला रहे हो। समझ में आ गई बात को? अगर हम लोग बात करें जीरो डिग्री, देखो ठोस से तरल में बदलने के लिए, ठोस से तरल बदलने के लिए लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग बोलते हैं। अब आप लोग बोलोगे सर ये ऑप्शन में तो है ही नहीं। अब उल्टा समझिए दोस्तों, जीरो डिग्री सेल्सियस के वाटर को जीरो डिग्री सेल्सियस के आइस में बदलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इससे हीट निकालनी पड़ेगी। इसको बोलेंगे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। इसको फ्यूज कर रहे हो आप, इसको जमा रहे हो। तो जितना आप लोगों का लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन होता है उतना ही लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग होता है। तो लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग बोल दो, फ्यूजन बोल दो, बात बराबर हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्या? क्लियर, ठीक है। अब हम लोग बात करने वाले हैं 21 जनवरी को पूछे गए question basic science and engineering के। इस बच्चे की ट्रेड क्या थी? फिटर थी, लेकिन हम लोग ट्रेड के क्वेश्चन नहीं कर रहे, जो basic science and engineering के क्वेश्चन जो आप लोगों के पूछे गए थे वो कर रहे हैं। बताइए, Ozone at the higher level of the atmosphere is a product of dash molecule. आप लोगों को पता है ये जो हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी के चारों ओर जहां तक वायु है उसे आप लोग बोलते हैं वायुमंडल। अब दोस्तों इस वायुमंडल के भी अलग अलग लेयर है। सबसे पहले आप लोगों का कौन सा आता है बताइए? क्षोभ मंडल है ना, फिर आप लोग का समताप मंडल, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, ऐसे आते हैं नहीं आते? समझ रहे हो बात को? तो आप लोगों को पता है ओजोन आप लोगों को यहां पर नहीं मिलती, थोड़ी ऊपर मिलती है। तो क्वेश्चन ये आता है कि जो ओजोन है वहां पर ओ थ्री वो आई कैसे, ये कैसे आप लोगों को मिली वहां पर? देखो आप लोगों को पता है हमारे वातावरण में ऑक्सीजन गैस पाई जाती है। दोस्तों जब इस ऑक्सीजन गैस पे अल्ट्रावायलेट रेडिएशन पड़ता है ना, तो इन ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड टूट जाता है, ये ऑक्सीजन अलग हो जाते हैं। अब ये जो अकेला ऑक्सीजन होता है काफी अनस्टेबल होता है, अस्थायी होता है, जो दूसरे O2 के मॉलिक्यूल अणु जो अभी तक टूटे नहीं ना, उसके साथ में जोड़ के क्या बना लेता है, O3 बना लेता है। तो O3 कैसे बना? जब अल्ट्रावायलेट रेडिएशन ऑक्सीजन पे एक्ट करती है तब आप लोगों का क्या बनता है, O3 बनता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जैसे आप लोग देख रहे हो जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आई, उन्होंने क्या करा, पहले जो O2 था उसको अलग करा OO में, ये काफी अनस्टेबल होते हैं, ये दूसरे O2 के साथ में जोड़ के O3 बना लेते हैं। ठीक है, चलिए ठीक है, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर बताइए। 21 जनवरी की शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन। एक लड़का है जिसका नाम है लॉक तोड़ो, मतलब उसने अपने नाम से बता दिया वो आगे भविष्य में क्या करने वाला है, है ना, क्योंकि सिलेक्शन तो उसका होने वाला नहीं है। सर आपको कैसे पता सिलेक्शन नहीं होने वाला या फिर सिलेक्शन होना मुश्किल है? देखो क्वेश्चन ही क्या पूछ रहा, सर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन फिर से पूछेगा क्या? दोस्तों जब आप लोगों ने बचपन में गणित पढ़ी होगी तब दो प्लस तीन बराबर पांच होते हैं, टीचर ने हम लोगों को ये बताया था। आज जो छोटे बच्चे हैं उनको भी यही पढ़ाया जाता है। तो आप बोलोगे कि सर ये क्वेश्चन वापस क्यों पूछ ले, हम तो दस साल पहले पढ़ा था या पंद्रह साल पहले पढ़ा था। तो भैया प्रीवियस ईयर सिलेबस तो वही रहेगा ना, ठीक है, डाटा ही तो चेंज होगा। आपको देखो तो सर ये पैटर्न क्या होता है, लॉक तोड़ो। यदि कार 3.2 मीटर पर सेकंड से त्वरित होकर चलती है, यानी आपको क्या बताया गया है, जो भी बताया गया है लिख लेते हैं कि भैया कार है ये कितने दर से त्वरित हो रही है, इतने दर से, यानी इसका एक्सेलरेशन, इसका त्वरण का मान आप लोगों को दिया हुआ है कितना, 3.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, तो आपको बोला जा रहा है कि अगर इसका एक्सेलरेशन ये है तो 20 सेकंड के बाद में, कितने टाइम के बाद में, 20 सेकंड के बाद में इसका वेग क्या होगा। दोस्तों फाइनली इसकी वेलोसिटी क्या होगी, इसका अंतिम वेग क्या होगा, क्वेश्चन में ये पूछा गया है। फाइनल वेलोसिटी को हम लोग v से डिनोट करते हैं, तो v का मान पूछा गया है। दोस्तों क्या बताया गया है क्या प्रारंभ में इसका कुछ वेग था? नहीं। तो जब तक नहीं बताया जाता है तो अब तो हमेशा आप लोग क्या लेंगे, u का मान जीरो लेंगे। प्रारंभिक वेग को u से रिप्रेजेंट करते हैं। तो मान लेते हैं पहले बिल्कुल रेस्ट में था, कोई वेग नहीं था, फिर उसने एक्सेलरेट करा, ठीक है, तो 20 सेकंड के बाद में वेग क्या होगा, क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है। तो कैसे आप लोग सॉल्व करें, देखिए दोस्तों गति का, गति के तीन समीकरण होते हैं। पहला समीकरण होता है v बराबर u प्लस ए टी। क्या ये समीकरण लग जाएगा? क्या लग जाएगा? क्या लग जाएगा? क्यों लग जाएगा? क्योंकि देखो v का मान आप लोगों को पूछा गया है, ये सारे मान आपको दिए गए हैं, तो दिए गए हैं तो लगा दो यार। तो v बराबर u कितना दिया हुआ है जीरो, a का मान कितना दिया हुआ है तीन दशमलव दो, t का मान कितना दिया हुआ है बीस, ठीक है। तो ये खटाया, एक जीरो आया, बीस बट्टे दस दो, बत्तीस गुना दो चौसठ, तो चौसठ मीटर पर सेकंड क्या हो जाएगा, इसका वेग हो जाएगा। समझ में आ गई बात को? चले आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताओ।
एक आदर्श गैस के घनत्व को क्या दुगुना करके आधा किया जा सकता है? दोस्तों किसी गैस की डेंसिटी को आप लोग डबल करना चाह रहे हो तो इसमें से कौन सी चीज को आधा करें जिससे डेंसिटी आप लोगों की डबल हो जाए? तो डेंसिटी होती क्या है पहले समझिए दोस्तों। कोई भी गैस हो या कोई भी पदार्थ हो उसका कोई ना कोई द्रव्यमान होता है, मास होता है, द्रव्यमान होता है। क्लियर है क्या? एक किलो, दो किलो, दस किलो, बीस किलो, और उसका कुछ वॉल्यूम यानी उसका कुछ आयतन भी होता है। तो अगर आप लोगों को दोनों चीजें पता है तो उसकी डेंसिटी घनत्व निकाल सकते हैं। डेंसिटी होता है मास बाय वॉल्यूम यानी द्रव्यमान बट्टे घनत्व। अब देखो आप लोगों को क्या करना है, इसको डबल करना है। आप लोग बोलोगे कि सर अगर इसको बढ़ाना है, इसको डबल करना है, तो मैं इसको डबल कर दूं क्या मास को, द्रव्यमान को, मजा आ जाएगा ना सर। अरे दोस्तों अगर आप लोग द्रव्यमान ज्यादा करोगे तो आयतन भी तो ज्यादा होगा, तो अगर ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, कुल मिला के डेंसिटी पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो फिर सर क्या करूं? दोस्तों कुल मिला के इस वॉल्यूम को आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वॉल्यूम को कम करोगे तो डेंसिटी बढ़ जाएगा। फिर आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि सर अगर मैं वॉल्यूम कम करूंगा तो द्रव्यमान भी तो कम होगा। नहीं, हमारे पास में और भी उपाय है। कैसे? देखो मेरी बात को आप लोग एक चीज समझो, कोई कंटेनर है, इसमें कोई क्या है, गैस है। क्लियर है क्या? प्लीज बात को आप लोग ध्यान से समझिएगा, ठीक है। आदर्श गैस का समीकरण क्या होता है? प्रेशर इंटू वॉल्यूम बराबर M into R into T, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। प्रेशर को मैं क्या लिख सकता हूं, M by V into R into T. ये किसके बराबर हो जाएगा, मास बाय वॉल्यूम डेंसिटी के बराबर, तो P बराबर D into R into T. तो डेंसिटी को क्या मैं लिख सकता हूं, P by R into T. तो आपको बोला जा रहा है क्या दुगुना करके आधा किया जा सकता है, इसका मान आप लोगों को क्या करना है, दुगुना करना है। तो इसका मान क्या कर दो, कम कर, देखो इसका मान कम करोगे तो ये मान आप लोगों का बढ़ेगा, अगर ये मान आधा कर दोगे तो ये मान डबल हो जाएगा। तो टेम्परेचर को आधा करके आप लोग क्या कर सकते हो, मान डबल कर सकते हो। ऑप्शन नंबर ए क्लियर है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है।
दोस्तों क्या बोला जा रहा है, एक 12 वोल्ट की बैटरी को एक 5 ओम प्रतिरोध के साथ में, है ना, आपने समांतर में जोड़ दिया। ठीक है दोस्तों, कोई तार मान लेते हैं, कोई वायर मान लेते हैं जिसका प्रतिरोध कितना है, 5 ओम है। अब आप लोगों को पता है इसमें ऐसे तो करंट फ्लो नहीं होगी, कैसे होती है, जब आप लोग इसको बैटरी से कनेक्ट करोगे तो आपने एक बैटरी भी ले ली, कितने वोल्ट की बैटरी ली, 12 वोल्ट की बैटरी, और इसके जस्ट पैरेलल में, जस्ट इसके समांतर में कनेक्ट आपने कर दिया। तो जब आप लोग बैटरी से कनेक्ट करते हो तो करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाती है। तो कितनी करंट फ्लो होगी क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है। सर कैसे निकाले दोस्तों, ओम का नियम पता है क्या? बिल्कुल पता है। क्या होता है, V बराबर I इंटू आर। तो बैटरी दी गई है क्या, कितने वोल्ट की? बिल्कुल 12 वोल्ट की। I का मान आप लोगों से पूछा गया है, रेजिस्टेंस का मान कितना है 5, तो I बराबर हो जाएगा बारह बट्टे पांच। और बारह बट्टे पांच किसके बराबर होता है भैया, गणित कमजोर है, जल्दी से बताइए। 10 प्लस दो बट्टे पांच लिखता हूं मैं, तो दस बट्टे पांच हो गया दो, एक बट्टे पांच टू पॉइंट फोर होगा, टू पॉइंट फोर होगा ना, ऑप्शन नंबर डी में 2.4 करो इसको। ठीक है, समझ में आ गई बात? चले आगे, आगे चले। और दोस्तों इस सेशन को लाइक करते हुए चलो यार, सब बताऊंगा मैं कोर्स के बारे में, पहले इधर पढ़ लो यार, आ जाओ। देखो मैं आप लोग को बताऊं, बहुत से बच्चे बोल रहे सर कोर्स को, अरे यार एक चीज मुझे बताओ, अगर आप लोग ALP टेक्नीशियन देना चाहते हो तो पहले सीबीटी वन पहले क्लियर करना है ना, करना है ना। आरआरबी जेई देना चाहते हो तो आरआरबी जेई का भी पहले सीबीटी वन देना है। आरपीएफ क्लियर करना चाहते हो, है ना, तो सब में दोस्तों पहले क्या आएगी आप लोग के जनरल साइंस आएगी, सामान्य विज्ञान, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एनवायरनमेंट। तो पहले दोस्तों मेरा उसका कोर्स चल रहा है, आपको मैं रिकमेंड करूंगा पहले जनरल साइंस अच्छे से पढ़ लो आप लोग, ठीक है। इसके बाद में मैं आप लोगों का basic science and engineering का और ट्रेड के कोर्स लेकर आऊंगा। ये मेरा जनरल साइंस का कोर्स चल रहा है, डेली आप लोगों का दोपहर एक बजे लाइव क्लास होती है, शाम को चार बजे लाइव क्लास होती है, चारों चीजें पढ़ रही, पढ़ा रहे हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एनवायरनमेंट। इस बैच के लिए आप लोग science magnet ऐप पे मिल जाएगा और इस नंबर पे कॉल कर लो, मुझे एक बार आप पढ़ाने दीजिए, मैं लास्ट में आपको इसके बारे में बता दूंगा, ठीक है। ठीक है, चलो दोस्तों, जब ये क्वेश्चन आया था ना आप लोगों के ALP में, जब रेस्पॉन्स शीट आई थी, बहुत से लोग बोल रहे थे इस क्वेश्चन को चैलेंज करो, चैलेंज करो, चैलेंज करो, क्वेश्चन गलत है। बट दोस्तों railway ने इसका बिल्कुल सही आंसर दिया है। दोस्तों क्वेश्चन को आप लोग समझिए, क्वेश्चन को आप लोगों को क्या बोला गया है, electric current was considered to be flow of, मतलब जो करंट फ्लो होती है ना, ये बेसिकली क्या है, आप लोगों को पता है करंट की डेफिनेशन क्या है, rate of flow of charge, आवेश के प्रवाह की दर को ही हम लोग विद्युत धारा बोलते हैं। अब चाहे वो आवेश धनात्मक आवेश फ्लो हो चाहे ऋणात्मक आवेश फ्लो हो, इसको हम लोग बोलेंगे करंट। हम लोगों ने ऐसे पढ़ा था, बट ध्यान से समझो, मैंने आप लोगों को कई बार बताया कि ठीक है आवेश कोई सा भी फ्लो हो हम लोग बोलेंगे करंट फ्लो हो रही है, लेकिन जो कन्वेंशन है, जो माना गया है कि जैसे देखो प्लीज मेरी बात को समझो, जैसे कोई ये वायर है, ठीक है, ये वायर है, मान लेते हैं कोई मेटल का वायर है, आप लोगों को पता है मेटल के वायर में क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इलेक्ट्रॉन पे क्या होता है, आवेश होता है। तो अभी आप लोग बोल सकते हो कि इस कर, इस वायर में करंट फ्लो हो रही है, नहीं, क्योंकि ये आवेश एक जगह स्थिर है, फ्लो नहीं कर रहे। जब ये फ्लो करेंगे तो आप लोग बोलेंगे करंट क्या कर रही है, फ्लो कर रहे हैं। तो आप लोगों ने इस आवेश को फ्लो कराने के लिए क्या करा है, एक बैटरी से जोड़ दिया। ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल। समझ गए बात को, क्लियर है? ठीक है दोस्तों, जैसे आप लोग कनेक्ट करते हो पॉजिटिव टर्मिनल से तो यहां पर बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज, धनात्मक आवेश आ जाता है, और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को इस किनारे से कराए तो यहां पर बहुत सारा नेगेटिव चार्ज आ जाता है। दोस्तों पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज को अपनी ओर क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। नेगेटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज को क्या करता है, रिपेल करता है, प्रतिकर्षित करता है, धक्का देता है, जिसकी वजह से दोस्तों ये इलेक्ट्रॉन फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है, आवेश फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है, तो हम लोग बोलेंगे करंट फ्लो हो रही है। लेकिन करंट की वो क्या होती है, डायरेक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर, जबकि इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं इस डायरेक्शन में। तो हमेशा जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज फ्लो होते हैं उसको हम लोग करंट की डायरेक्शन मानते हैं। तो अगर अंदर पॉजिटिव चार्ज होते ना तो वो कैसे फ्लो होते, ये ऐसे फ्लो होते, और करंट की भी डायरेक्शन को ऐसे ही माना गया है। यानी हमारी जो परंपरा है, हमने क्या माना है कि धनात्मक आवेश के प्रवाह को हम लोग एक्चुअल में करंट की, करंट का फ्लो बोलेंगे। ठीक है, correct answer option number B हो जाएगा। तो जब railway ने इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी दिया था तो बहुत लोगों ने बोला नहीं इसका आंसर नेगेटिव चार्ज आएगा, नहीं, बी ही इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए आंसर बताइए इसका। चलिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, दो प्रतिरोध, एक 20 ओम का और दूसरा 30 ओम का, समांतर क्रम में जुड़े हैं। यह संयोजन 8 ओम प्रतिरोध और 12 वोल्ट के साथ श्रृंखला में जुड़ा हुआ है। तो बताइए 30 ओम प्रतिरोध में कितने करंट फ्लो होगी। अच्छा क्वेश्चन है, बताएंगे। क्लियर? लॉक तोड़ो जी बोल रहे हैं सर, किसी को बोलने से पहले आपने मेरा इंसल्ट कर दिया। अरे यार लॉक तोड़ो जी, इतनी छोटी बात में इंसल्ट करवा ली, क्या बात है, जीवन में बहुत आगे जाओगे। सर आपने मेरी इंसल्ट कर दी। तो भैया हमारे भी जो गुरु थे हमारी इतनी बेइज्जती डांटते थे, तो अगर हम भी ऐसे सर आपने मेरी बेइज्जती कर दी, मैं आप क्या पढ़ाई में ध्यान दो, लॉक तोड़ो, इंसल्ट कर दी तो बहुत कुछ हो गया। ठीक है, जीवन में कुछ बनना है तो इंसल्ट करानी पड़ती है भैया। अरे क्या ऐसे ग्रोथ होगी तो मुझे ये समझ नहीं आता, छोटी छोटी चीज के सर आपने इंसल्ट कर दी, पापा जी ने कुछ बोल दिया उसमें मुंह फुला के बैठ जाओगे, अरे आपके भले के लिए बोलते हैं वो।
ठीक है, दो प्रतिरोध है, एक 20 ओम का और दूसरा 30 ओम का, समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो एक तो भैया 20 ओम का है, जैसे जैसे बोला गया पहले डायग्राम बनाओ प्लीज, 20 ओम का और दूसरा 30 ओम का समांतर में जोड़ा हुआ है, जैसे इसके पैरेलल में आप लोगों ने जोड़ दिया किसका, 30 ओम का। समझ में आ गया? आ गया सर। ये पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन है, पूरा का पूरा जो संयोजन है ना, यह है संयोजन 8 ओम प्रतिरोध और 12 वोल्ट की बैटरी के साथ श्रृंखला में जोड़ा हुआ है, ठीक है। पहले तो इसके साथ में 8 ओम का प्रतिरोध जोड़ दो जस्ट सीरीज में, ठीक है, और इसी सीरीज में एक आप लोगों ने क्या जोड़ दी, 12 वोल्ट की बैटरी जोड़ दी, पॉजिटिव टर्मिनल या नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि इस 30 ओम प्रतिरोध में कितनी करंट फ्लो होगी, इसमें कितनी करंट फ्लो होगी, आप लोग पहले मुझे ये बताओ। सर क्वेश्चन खतरनाक है, बिल्कुल यार खतरनाक है। पहले आप लोग देखो बैटरी से कितनी करंट निकलेगी, पहले तो आप लोग ये निकालो, बाद में मैं बताऊंगा इसमें कितनी जाएगी। तो सर कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला लगाओ, V बराबर I इंटू आर। कितने वोल्ट की बैटरी लगाई, 12 वोल्ट की। आपको ये देखना है ना कितनी करंट निकल रही है, ठीक है, आई का मान निकालना है। दोस्तों आर कौन सा ले, आपके पास में तो तीन आर है, तीन प्रतिरोध है, तो इनका इक्विवेलेंट निकालो, इनका समतुल्य निकालो। क्या निकालो, इनका समतुल्य निकालो। सर कैसे निकालेंगे, जब भी कोई दो प्रतिरोध समांतर में होते हैं इनका इक्विवेलेंट, इनका समतुल्य कैसे निकालते हैं, तो one upon R equivalent is equals to one upon R one plus one upon R two, ये फॉर्मूला होता है। तो पहला प्रतिरोध हो गया बीस, दूसरा कितना हो गया तीस हो गया, आपने एलसीएम लिया साठ, इधर आ गया तीन, इधर आ गया दो, तो पांच बट्टे साठ किसके बराबर हो जाएगा, एक बट्टे बारह का। तो ये जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ जाएगा, इन दोनों का इक्विवेलेंट कितना आ गया, बारह ओम। देखो एक बट्टे आर का मान एक बट्टे बारह है तो आर का मान बारह, तो ये बारह ओम का आ गया। अब इसको भूल जाओ, इसको भूल जाओ। अब ये बारह और आठ ये दोनों किसमें है, सीरीज में है, श्रेणी में है, तो इनका इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे, बारह प्लस आठ कितना हो गया, बीस हो गया, ठीक है। तो V बराबर क्या होता है, I इंटू आर। V का मान दिया था बारह, I का मान अभी हम लोग निकाल रहे हैं, R का मान कितना आ गया, बीस आ गया। तो I का मान कितना हो जाएगा आप लोगों का, बारह बट्टे बीस, तो बारह कटा चार से तीन बार में, बीस कटा चार से पांच बार में, ठीक है। तो एक बट्टे पांच होता है जीरो पॉइंट दो, इसको तीन से मल्टीप्लाई करोगे जीरो पॉइंट सिक्स, यानी जो करंट फ्लो हो रही है कितनी हो रही है, जीरो पॉइंट सिक्स एम्पियर फ्लो हो रही है। लेकिन आप लोगों को बताना है कि यार इसमें कितनी जा रही है। दोस्तों प्लीज अब मेरी बात ध्यान से समझो, ये जीरो पॉइंट सिक्स एम्पियर में से कुछ जाएगी इस बीस में, कुछ जाएगी इस तीस में।
समझ रहे हो? तो इसमें कितनी जाएगी क्वेश्चन में आप लोगों का ये पूछा जा रहा है। अब आप लोग मुझे बताएंगे 0.6 एम्पियर में से बटेगी, कुछ इधर जाएगी कुछ इधर जाएगी, ज्यादा कहां पर जाएगी, जहां पर प्रतिरोध कम होगा। यहां पर 20 ओम कम प्रतिरोध है, यहां पर जाएगी ज्यादा, 30 ओम ज्यादा प्रतिरोध है, यहां पर जाएगी कम। तो देखो आप लोगों को बांटना है, आपके पास में दो चीज है, 20 और 30, यानी दो अनुपात तीन में बांटना है। जो ज्यादा वाला मान आएगा उसको आप लोग भेज देना इधर, जो कम वाला मान आएगा उसको भेज दो इधर। गणित लग रही है, फिजिक्स खत्म हो गई आप लोगों की, ठीक है, क्लियर है? क्लियर? प्रखर तिवारी जी सही आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। तो आप लोगों को बांटना है, सिंपल सी बात है। तो जो ज्यादा आए उसको आप लोग भेज देना इधर, जो कम आए वो आ जाएगा इधर, सिंपल सी बात है, सॉल्व कर लेना। चलिए दोस्तों इसका आंसर बताइए, अच्छा क्वेश्चन है, बताओ। देखो क्वेश्चन में आप लोगों को क्या बोला जा रहा है, प्लीज ध्यान से समझिए। आपको बोला जा रहा है एक जीरो दशमलव पांच किलो की गेंद को 20 मीटर ऊंचे भवन के ऊपर से छोड़ा जाता है। दोस्तों कोई बिल्डिंग है, कोई बिल्डिंग है, ठीक है, ये जमीन हो गई अपनी, तो इसकी जो ऊंचाई है वो कितनी है, 20 मीटर है इस बिल्डिंग की। तो इसके टॉप से एक पॉइंट फाइव किलोग्राम की, आधा किलो की गेंद है जिसको आपने से छोड़ दिया। बोला है क्या कि इतने मीटर पर सेकंड से फेंका या इतने मीटर पर सेकंड से, नहीं, जस्ट आपने क्या कर दिया, छोड़ दिया। तो ये बॉल थी, आपने इसको क्या कर दिया, छोड़ दिया। जमीन से टकराने से ठीक पहले गेंद की गतिज ऊर्जा बताइए। जब ये टकरा आ रही है, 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 जस्ट जमीन के टकराने से ठीक पहले इस जगह इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है, ठीक है दोस्तों। इस पॉइंट को मैं मान लेता हूं ए, इस पॉइंट को मान लेता हूं बी। आप लोग मुझे बताइए ए पॉइंट पे टोटल एनर्जी कितनी होगी। टोटल एनर्जी क्या होती है, kinetic energy plus potential energy. क्या पहले यहां पर इसके पास में कुछ वेग था क्या? कुछ भी नहीं था। गति कर रहा था क्या? नहीं, जस्ट आपने पकड़ रखा था, तो kinetic energy zero. Potential energy क्या होती है? जब भी कोई वस्तु जमीन से कुछ ऊंचाई पर होती है तो उसके पास में पोटेंशियल एनर्जी होती है, जिसका सूत्र होता है एम जी एच। एम का मान कितना है, द्रव्यमान कितना है, पॉइंट फाइव या एक बटे दो लिख दूं। जी का मान दोस्तों दस बोला जा रहा है, दस मान लो। एच कितनी हाइट पर है, बीस की हाइट पे है, तो बीस बटे दो दस, दस इंटू दस सौ। तो यहां पर टोटल एनर्जी कितनी थी, सौ थी। आप लोगों को पता है टोटल एनर्जी ना कम होती है ना ज्यादा होती है, यानी इस बॉल को जब छोड़ोगे तो जब वो यहां पर थे तब भी टोटल एनर्जी सौ जूल, यहां पर भी सौ जूल, यहां पर भी सौ जूल। तो बी पॉइंट पे टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी, बी पॉइंट पे, बी पॉइंट पे भी सौ जूल होगी, और किसके बराबर होगी, kinetic energy plus potential energy के बराबर। अब दोस्तों क्या बी पॉइंट पे जब गेंद है वो क्या कुछ ऊंचाई पर है क्या?
कुछ ऊंचाई पर नहीं है, तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो, जो भी होगी काइनेटिक एनर्जी होगी। तो इस पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, 100 जूल के बराबर हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गई? तो देखो आप लोगों को मैं बता रहा हूं बहुत डिफिकल्ट लगता है बहुत से बच्चों का क्वेश्चन, लेकिन आप लोग जब सिंपल से गणित लगाओगे, फिजिक्स लगाओगे, इतने आसानी से आप लोग बड़े बड़े क्वेश्चन चुटकियों में सॉल्व कर सकते हो। चलिए इसका आंसर आप लोग बताएंगे। अब देखो इस वाले क्वेश्चन को देख के बहुत से बच्चे डर जाएंगे कि सर मैंने तो हीट एंड टेम्परेचर वाला चैप्टर पढ़ के ही नहीं गया था एग्जाम में, इसलिए मैंने ये ये चैप्टर मेरा छूट गया, ये क्वेश्चन छूट गया। अरे कुछ भी नहीं है, गणित लग रही है सिंपली यहाँ पर। अगर नहीं भी आता होगा ना, कुछ नहीं आता आपको, तब भी आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। बताओ बताओ बताओ। देखो क्या बोला जा रहा है, एल्यूमिनियम के 100 ग्राम ब्लॉक, एल्यूमिनियम का एक टुकड़ा है। लो दोस्तों मैंने एल्यूमिनियम का एक टुकड़ा ले लिया, जिसका द्रव्यमान कितना दिया गया है, 100 ग्राम दिया गया है। मैं कितनी गर्मी स्थानांतरित की, सॉरी दोस्तों ट्रांसलेशन के लिए मैं आप लोगों से माफी चाहता हूं, ये चेक नहीं कर पाया मैं कि कितनी उष्मा इसको ट्रांसफर करी जानी चाहिए जिससे उसका तापमान 10 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाए। आप लोगों को पता है अगर आप लोग किसी का तापमान बढ़ाना चाहते हो तो आप लोगों को क्या देनी पड़ेगी, उसको हीट देनी पड़ेगी। आपको उसका तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है तो उसको कितनी हीट देनी पड़ेगी, क्वेश्चन में ये है। दोस्तों इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर मान लो यहाँ पर एल्यूमिनियम है या दूसरा टुकड़ा मान लेते हैं, अगर कॉपर का होता या मान लो 100 ग्राम पानी होता तो हीट तो सबको देनी पड़ती, लेकिन हीट आप लोगों को सबको अलग अलग देनी पड़ती। कोई दोस्तों कम उष्मा में ही जल्दी गर्म हो जाता, कोई ज्यादा हीट लेता, कोई ज्यादा उष्मा लेता। तो ये किस पे डिपेंड करता है, उनकी स्पेसिफिक हीट यानी विशिष्ट उष्मा पे। सबकी विशिष्ट उष्मा अलग अलग होती है। अब सर ये विशिष्ट उष्मा क्या होती है, देखो जैसे आप लोगों की एल्यूमिनियम की दी गई है, क्या दी गई है, 900 जूल पर केजी पर केल्विन। ठीक है सर, इसका मतलब क्या है, देखो इसका मतलब ये है कि एल्यूमिनियम के एक किलोग्राम को, एक किलोग्राम का तापमान एक केल्विन से बढ़ाने के लिए जो हीट चाहिए, जो उष्मा चाहिए, वो कितनी चाहिए, 900 जूल चाहिए। ठीक है, आपको कितने का बढ़ाना है, 100 ग्राम का। 100 ग्राम का मतलब 0.1 किलोग्राम का, 0.1 किलोग्राम वस्तु का तापमान बढ़ाना है। तो अगर एक किलोग्राम का बढ़ाना होता तो 900 जूल चाहिए, लेकिन आप लोगों को एक का नहीं बढ़ाना, केवल इतने से का बढ़ाना है, तो कितना चाहिए, 900 गुना 0.1, ठीक है दोस्तों। अगर आपको तापमान एक केल्विन से बढ़ाना होता तो इतना चाहिए होता। दोस्तों जो तापमान में अंतर चाहे केल्विन में लो चाहे सेल्सियस में लो बराबर आता है, तो इसको अगर मैं सेल्सियस लूं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो अगर एल्यूमिनियम के टुकड़े का तापमान एक सेल्सियस से बढ़ाना होता तो 900 जूल चाहिए होता, लेकिन आपको ज्यादा बढ़ाना 10 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाना है तो इसको 10 से गुना कर लो, तो कितना आ रहा है ये आप लोगों का पॉइंट वन इंटू टेन, ये वन हो जाएगा, ये 900 है ही, तो करेक्ट आंसर 900 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। जब हम लोग basic science and engineering का बैच लाएंगे, जब मैं आपको डिटेल में थ्योरी पढ़ाऊंगा, तब आप लोगों को हर एक चीज़ हलवा लगेगी। जैसे अभी मैं जनरल साइंस का मेरा डिटेल बैच चल रहा है, जनरल साइंस का पूरा कंप्लीट थ्योरी, ठीक है, वैसे ही हम लोग basic science and engineering का भी लेकर आएंगे, लेकिन उससे पहले आपको सीबीटी वन पास करना है, उसमें आएगी जनरल साइंस, सामान्य विज्ञान। चलिए दोस्तों 21 जनवरी की शिफ्ट में किस प्रकार क्वेश्चन पूछे गए थे, आइए हम लोग देखते हैं। बताओ बताओ, देखो क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, आइए हम लोग समझते हैं। थोड़ा सा देखने में आपको टफ लगेगा, देखो कितने आसानी से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। एम किलोग्राम द्रव्यमान वाले वस्तु को एक रैंप पर लुढ़काया जाता है। चलो दोस्तों एक रैंप हम लोग बना लेते हैं। ये आपने रैंप बना ली, ये कोई वस्तु है जिसका द्रव्यमान कितना दिया हुआ है, एम किलोग्राम। आपने जस्ट इसको लुढ़का दिया। रैंप के निचले सिरे पर इसकी गतिज ऊर्जा 10 किलो जूल है। जब ये आप लोगों का वस्तु इधर आई ना, तो इस पॉइंट को मान लेते हैं ए, है ना, इस पॉइंट को मान लेते हैं बी। तो बी पॉइंट पर इसकी गतिज ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी जो है ना इसकी बी पॉइंट पे वो कितनी है, कितनी है, 10 किलो जूल है, ठीक है। और बी पॉइंट पर जो वेग है वो कितना है, 20 मीटर पर सेकंड है, ठीक है। जो वेलोसिटी है जो बी पॉइंट पर वो कितना है, 20 मीटर पर सेकंड है। यदि इसकी प्रारंभिक गतिज ऊर्जा 625 जूल थी, यानी इस ए पॉइंट पे अगर काइनेटिक एनर्जी ए पॉइंट पे कितनी थी, 625 जूल थी, तो इसे किस वेग से रैंप से नीचे धकेला गया है, आप लोगों को क्वेश्चन पूछा जा रहा है। यहां पर वेलोसिटी कितनी थी आप लोगों को ये पूछा जा रहा है। अब आप लोग बोलोगे बहुत आसान है सर, काइनेटिक एनर्जी दी गई है ही, हाफ एम वी स्क्वायर लगा कैसे कर दो। नहीं दोस्तों, इसमें बहुत अलग चीज लग रही है। क्या देखो, समझो मेरी बात को, प्लीज मेरी बात को समझो दोस्तों। अगर मैं आप लोगों से पूछूं ए पॉइंट पर टोटल एनर्जी कितनी होगी, टोटल एनर्जी ए पॉइंट पे कितनी होगी, तो आप लोग बोलोगे ए पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी कितनी है प्लस ए पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी है। क्लियर है? क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं।
अगर मैं आप लोगों को बोलूं इस बी पॉइंट पे टोटल एनर्जी कितनी है, इस बी पॉइंट पे, तो आप लोग बोलोगे बी पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी कितनी है प्लस बी पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी है। समझ में आ गई? अब दोस्तों बी पॉइंट बिल्कुल जमीन से है, कुछ ऊंचाई पर तो है नहीं, तो बी पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। काइनेटिक एनर्जी बी पॉइंट पे दी गई है 10 जूल, यानी टोटल एनर्जी बी पॉइंट पे कितनी हो गई, 10 किलो जूल हो गई। और टोटल एनर्जी फिक्स होती है यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो यानी ए पॉइंट पे भी टोटल एनर्जी कितनी थी, ए पॉइंट पे भी टोटल एनर्जी कितनी थी, 10 किलो जूल थी। इतनी सी बात समझ में आ गई, ठीक है। अब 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 आपसे पूछा जा रहा है किस वेग से गया था। दोस्तों द्रव्यमान भी नहीं दिया गया, ठीक है ठीक है, अभी निकालते हैं। देखो तो इसका द्रव्यमान m मान लेता हूं। देखो तो mgh plus kinetic energy 625 बराबर कितना होगा, 10 किलो जूल होगा, ठीक है। दोस्तों आई थिंक इसमें कुछ चीज मिसिंग है, इसको देखना पड़ेगा, क्योंकि देखो मेरी बात समझो आप लोग, यहां पर ना आपको हाइट दिया गया है ना m दिया गया है, और या तो क्वेश्चन में इन्होंने ऐसे ही उड़ा दिया, क्योंकि यार दोस्तों पोटेंशियल एनर्जी भी तो होगी ना, इन्होंने मेरे को लगता है क्वेश्चन में इस चीज को कंसिडर ही नहीं करा, और क्यों नहीं करोगे यार, पोटेंशियल एनर्जी भी आएगी। तो इस क्वेश्चन में मैं एक बार आप लोगों को बोल रहा हूँ कि अभी मैं इसको सॉल्व नहीं करवा रहा, क्योंकि इसमें मेरे, मेरे को डाटा इनकम्प्लीट लग रहा है यार, पोटेंशियल एनर्जी भी तो आएगी, बिना उसके कैसे सॉल्व कर लोगे आप लोग इसको। और यहाँ पर आपको एक एम चाहिए, एक एम एच चाहिए, क्लियर है क्या? एक जना बोल रहा है कि सर इतना मत करो, आप तो क्या करो, काइनेटिक एनर्जी दी गई ना, तो हाफ एम वी स्क्वायर को बराबर कर दो 625 के, से वेग निकल जाएगा। तो भैया आपको एम भी तो पता होना चाहिए, एम कहाँ दिया हुआ है, और एम अगर मुझे निकालना है तो इसके लिए एच चाहिए, एच भी नहीं दिया हुआ। समझ रहे हो बात को मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? कुछ जितने बोल रहे सर हाफ एम वी स्क्वायर को 625 के बराबर कर दो, इससे वी निकल जाएगा। तो भैया एम भी तो चाहिए, द्रव्यमान, द्रव्यमान कहां से लाओगे? ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, अच्छा क्वेश्चन है, बताइए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ। बोला जा रहा है किसी गियर ट्रेन, अब आप लोग बोलोगे सर ये गियर ट्रेन क्या होता है, आइए मैं आप लोग बता रहा हूं। गियर ट्रेन बेसिकली दो या दो से अधिक गियर्स का कॉम्बिनेशन होता है। सर कैसे, जैसे यहां पर देखो दो गियर है, तो ये चल रहा है तो इससे ये चल रहा है। तो जब भी गियर ट्रेन होता है तो उसमें एक ड्राइवर होता है, एक ड्रिवन होता है। तो यहां पर मान लो दोस्तों ये हो गया ड्राइवर, ये घूम रहा है और इसके घूमने की वजह से ये घूम रहा है, तो ये हो जाएगा ड्रिवन, ठीक है। तो ये ड्राइवर गियर और ये ड्रिवन गियर। और दोस्तों आपको पता है गियर में कुछ टीथ होते हैं, कुछ दांत होते हैं, जैसे इसमें एक दो तीन ऐसे गिनोगे कुछ टीथ आएंगे। तो इसमें जो टीथ है इसको मैं मान लेता हूं टी वन और इसमें जो टीथ है इसको मैं मान लेता हूं टी टू। जैसे मान लो इधर पचास टीथ है, हो सकता है इधर बीस हो, पच्चीस हो, ठीक है। दोस्तों ये घूम रहा है, इसकी भी कुछ स्पीड है, इसकी भी कुछ आरपीएम है, हो सकता है ये सौ आरपीएम पे घूम रहा हो, है ना। तो इसकी स्पीड को मैंने मान लिया एन वन और इसकी स्पीड को मैंने मान लिया एन टू। तो हमेशा ध्यान रखिए N one by N two यानी जो स्पीड का रेशो होगा, अनुपात होगा, वो इनके टीथ यानी दांतों के अनुपात का व्युत्क्रम के बराबर होगा, ठीक है। ये है गियर ट्रेन का कॉन्सेप्ट और कुछ भी नहीं है। अब आ जाओ, तो किसी गियर ट्रेन में संचालक यानी जो ड्राइवर गियर में डैश दांत है, तो यानी इस ड्राइवर में कितने टीथ है ये निकालने हैं। तो इसमें जो टीथ है इसको आपने टी वन माना है, तो टी वन का मान आप लोगों को निकालना है। और बताओ क्या दिया गया है, जबकि जो फॉलोवर है, जो ड्रिवन है, जो इसको फॉलो कर रहा है, इसको कौन फॉलो कर रहा है, ये फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो इसमें दस दांत है, इसमें टीथ कितने दिए गए हैं दस, तो टी टू का मान आप लोगों को दिया गया है दस दिया गया है, ठीक है। तो बोला जा रहा है ड्राइवर गियर के प्रत्येक सोलह चक्कर के लिए जो फॉलोअर है वो चालीस चक्कर घूमता है, तो इसकी स्पीड कम है, तो एन वन का मान सोलह मान लो, एन टू का मान चालीस मान लो, निकाल लो। कैसे निकालोगे, तो एन वन सोलह, एन टू चालीस, टी टू का मान कितना है दस, टी वन आपको निकालना है, तो टी वन आपका क्या हो जाएगा दस इंटू चालीस बटे सोलह, तो सोलह कटा दो से आठ बार में, दस कटा दो से पाँच बार में, चालीस कटा आठ से पाँच बार में, तो पाँच इंटू पाँच पच्चीस हो गया। बताओ दिक्कत लग रही है क्या कुछ? तो आप लोगों को तभी दिक्कत लग सकती है जब तक आपने पढ़ा नहीं है, जब आप लोग समझोगे मजा आप लोगों को आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया? चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन है आज का। कल मैं आपको दस बजे आरआरबी जेई में पूछे गए साइंस के क्वेश्चन कराऊंगा। फाइंड द वॉल्यूम, आयतन आपको निकालना है of a piece of metal. एक आप लोगों के पास में धातु का टुकड़ा है जिसका घनत्व आपको दिया गया है, जिसका आप लोगों को वेट आपको दिया हुआ है ना, वेट आपको दिया गया है, भार आपको दिया गया है कितना, 10.8 न्यूटन। आप लोगों को उसका वॉल्यूम निकालना है, आयतन निकालना है। कैसे निकाले दोस्तों, वेट किसके बराबर होता है, m इंटू जी के बराबर। तो m इंटू जी का मान कितना दिया गया है, कितना दिया गया है, 10.8, ठीक है, क्लियर। दोस्तों मास क्या होता है, जैसे आपको पता है डेंसिटी होता है मास बाय वॉल्यूम, तो मास क्या हो जाएगा, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो इसको डेंसिटी इंटू वॉल्यूम मैंने लिख दिया। आपको निकालना है डेंसिटी, नहीं डेंसिटी आपको दिया गया कितना, 5000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, 5000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब आप लोगों को दिया हुआ है। वॉल्यूम आपको निकालना है, जी का मान कितना दिया है आपको, जी का मान दिया है 10, ये हो जाएगा 10.8 के बराबर। तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा आप लोगों का, 10.8 बाय 5000 इंटू 10, ठीक है। अब देखो दोस्तों, आप लोग ध्यान से देखो, आपने क्या रखा है, भार रखा है न्यूटन में, न्यूटन है एसआई मात्रक, घनत्व का एसआई मात्रक है किलोग्राम पर मीटर क्यूब, गुरुत्वीय त्वरण का एसआई मात्रक है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो जब सारे ही आपने एसआई मात्रक रखे तो आंसर भी आपका एसआई मात्रक में आएगा, और वॉल्यूम का एसआई मात्रक होता है मीटर क्यूब। लेकिन आप लोगों से किसमें पूछा गया है, सेंटीमीटर क्यूब में। तो दोस्तों एक मीटर में होते हैं 100 सेंटीमीटर या 10 की पावर 2 सेंटीमीटर, तो एक मीटर क्यूब में क्या हो जाएगा, 10 की पावर 6 सेंटीमीटर क्यूब। तो मीटर क्यूब को अगर सेंटीमीटर क्यूब में बदलना चाहते हो तो क्या कर दो, तो क्या कर दो आप लोग, 10 की पावर 6 से आप लोग मल्टीप्लाई कर दो, 10 की पावर 6 से आप लोग क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। तो यहाँ पर 3 और 1 4 0, यहाँ पर ऊपर क्या है 6 0 है, तो कट जाएगा, यानी ऊपर आप लोग का 10 की पावर 2 बचेगा, 100 बचेगा, तो 100 बट्टे 5 हो जाएगा 20, ठीक है। अब आप लोग क्या कर लो, 10.8 को मल्टीप्लाई कर लो 20 से, तो ये कितना हो जाएगा आप लोगों को, 216 आप लोग का हो जाएगा। समझ गए बात को, क्लियर है दोस्तों। सेशन कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हम लोग आगे बात करते हैं, थोड़ी सी ध्यान रखिए जो मैं बोल रहा हूं, जनरल साइंस का कंप्लीट कोर्स। अभी आपने ग्रुप डी में देखा, जो भी ऊपर ऊपर से पढ़ गए चार चार सौ तीन तीन सौ रुपए के कोर्स में दो दो सौ में उनका हो गया पूरा कल्याण। हर एक चीज दोस्तों डिटेल में पढ़नी होती है। साइंस आप लोग को लगता है हलवा है, यार हलवा नहीं है, आप लोगों को पूरा कुछ डिटेल में पढ़ना होता है। जैसे आप लोग जो मैं कोर्स पढ़ा रहा हूँ, बच्चे बोलते हैं सर कोर्स कब होगा, कोर्स कब होगा। अरे मेरे को उड़ाना थोड़ी है, हर एक चीज डिटेल में मैं आप लोग को पढ़ा रहा हूँ। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एनवायरनमेंट, रोज आप लोग की लाइव क्लास होती है। आप लोग कंटेंट देखो, इतना शानदार आप लोगों को कंटेंट मिलेगा, बिल्कुल मजा आप लोगों को आ जाएगा। शानदार पीडीएफ है ना, प्रॉपर आप लोगों को एनिमेशन से, वीडियो से आप लोगों को मैं पढ़ा रहा हूँ, कभी भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखो जैसे आप लोग के फिजिक्स में एस्केप वेलोसिटी, पलायन वेग, इसको समझाने के लिए प्रॉपर एनिमेशन वीडियो, मतलब कभी भी आप लोगों को ऐसा कंटेंट नहीं मिलेगा। जीवन में एक बार साइंस पढ़नी है, फिर चाहे कोई सा भी एग्जाम दे लो, कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखो इसके फीचर्स बता रहा हूँ, हर टॉपिक का डिटेल एक्सप्लेनेशन है। साथ में आप लोगों को टेस्ट सीरीज भी फ्री मिल रही है, जहां पर आप लोगों को चैप्टर वाइज में आप लोगों को हर चैप्टर के टेस्ट मैंने दे रखे हैं, जिसकी प्राइस है 299, लेकिन इस कोर्स के साथ में आप लोग को फ्री मिल जाएगा।
बायलिंगुअल कंटेंट है, इंग्लिश हो हिंदी हो कोई दिक्कत की बात नहीं है। हर क्लास की पीडीएफ आपको मिलेगी, एक साल की आप लोगों की वैलिडिटी है। जो टेस्ट सीरीज है इसमें क्वेश्चन सारे मैंने एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन डाले हैं, हर क्वेश्चन का प्रॉपर सॉल्यूशन आप लोगों को मिलेगा। ज्वाइन कैसे करना है, प्ले स्टोर पर जाइए, science magnet ऐप इंस्टॉल करिए, इसके कोर्स में जाइए, यहाँ पर आप लोगों का आ जाएगा general science for all government exam, इस पे जाके आप लोग बाय नाउ कर लीजिए। दोस्तों कोई भी दिक्कत आ रही है इस नंबर पे आप लोग कॉल कर ले, 7374019437। ठीक है दोस्तों, thank you so much, take care, अपना आप लोग ध्यान रखिए। कोई भी दिक्कत हो इस नंबर पे आप लोग कॉल करके पूछ लीजिए, ठीक है, ठीक है। चलिए, और आप लोग जो बोल रहे हो जनरल साइंस का बैच चल रहा है, जब वो पूरा कंप्लीट होगा उसके बाद में हम लोग basic science एंड इंजीनियरिंग और ट्रेड के बैच लेकर आएंगे। पहले साइंस पढ़ लो आप लोग, ठीक है। थैंक यू सो मच, अपना ध्यान रखिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Thank you so much.